बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 175 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 175 है अबाउट एक्सटेंडेड पैरेललिज्म। थोड़ा सा अगर हम पीछे हिस्ट्री के अंदर देखें तो जब ये माइक्रो प्रोसेसर स्टार्ट हुए थे तो जो सबसे पहला माइक्रो प्रोसेसर था वो उसकी स्पीड थी 4.77 मेगाहर्ट्ज़, उसकी जो क्लॉक स्पीड थी 4.77 मेगाहर्ट्ज़ थी। और फिर जूँ जूँ बेहतर माइक्रो प्रोसेसर्स आते गए, एडवांस्ड माइक्रो प्रोसेसर्स आते गए, ये क्लॉक स्पीड इंक्रीज़ होती गई। क्लॉक स्पीड जब इंक्रीज़ हो रही है तो क्या हो रहा है, in fact number of operations जो वो परफॉर्म कर सकता है पर सेकंड वो इंक्रीज़ हो रहे हैं, कंप्यूटेशनल पावर इंक्रीज़ हो रही है। तो शुरू में यही एक तरीका था कि क्लॉक स्पीड इंक्रीज़ करके आप जो कंप्यूटेशनल पावर है वो कंप्यूटर की इंक्रीज़ कर रहे हैं। जूँ जूँ आगे चलते गए तो एक ऐसा पॉइंट आया कि एक सर्टन पॉइंट के बियॉन्ड ये पॉसिबल नहीं रहा कि जो क्लॉक स्पीड है उसको इंक्रीज़ किया जा सके। आज आप कोई भी प्रोसेसर उठा के देखें, चाहे जितना ही वो लेटेस्ट है, तो उसकी क्लॉक स्पीड जो है वो टू से थ्री गीगा हर्ट्ज़ के बीच में ही होगी, इससे बियॉन्ड नहीं होगी। तो उसकी कुछ सर्टन लिमिटेशंस हैं जिस लिमिटेशन को क्रॉस करना पॉसिबल नहीं है। अब फिर क्वेश्चन ये उठा कि जी अगर हम क्लॉक स्पीड को इंक्रीज़ नहीं कर सकते तो फिर हम कंप्यूटेशनल पावर को कैसे इंक्रीज़ करें, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा कंप्यूटर फास्टर से फास्टर हो और जल्दी से जल्दी ऑपरेशंस परफॉर्म हो, जल्दी से जल्दी कंप्यूटेशन परफॉर्म। तो ये कॉन्सेप्ट पहले भी एग्जिस्ट करता था ऑफ पैरेलल कंप्यूटर्स, तो ये कॉन्सेप्ट जो है ये पीसीज़ के अंदर भी आ गया। आपके पास मल्टी कोर प्रोसेसर्स आने शुरू हो गए कि एक ही प्रोसेसर था, उसके अंदर दो कोर थी, दोनों कोर जो हैं वो पैरेलली वर्क करती थी, तो एक वक्त में दो इंस्ट्रक्शंस परफॉर्म हो रही हैं। या अगर फोर कोर्स हैं या एट कोर्स हैं या सिक्सटीन कोर्स हैं, तो मुख्तलिफ़ किस्म के जितने ऑफ कोर्स कोर इंक्रीज़ होंगी तो उसकी कॉस्ट भी इंक्रीज़ होगी और उसकी कंप्यूटेशनल पावर जो है वो भी इंक्रीज़ होगी। लेकिन जो कन्वेंशनल तरीका है हमारा एक प्रोग्राम लिखने का वो सीक्वेंशियल है। वो हम इस चीज़ को नज़र रखते हुए नहीं प्रोग्राम लिखते कि ये एक हमारा प्रोग्राम जो है ये एक पैरेलल कंप्यूटर पे जाके रन होना। तो वो पैरेललिज्म की जो ताकत है प्रोसेसेस की, उसको यूज़ करने के लिए ज़रूरी है कि सॉफ्टवेयर को भी आप उसी लिहाज से जो है अडेप्ट करें। सॉफ्टवेयर के अंदर भी ये कैपेबिलिटी हो कि जो पैरेलल कोर्स हैं, जो मल्टीपल कोर्स हैं, उन तमाम कोर्स की जो कंप्यूटेशनल पावर है उसको एट ए टाइम वो यूज़ कर सके। जो हमने थ्रेडिंग पढ़ी है और जो हमने मल्टी प्रोसेसिंग पढ़ी है, उस सब का मकसद ये है, उस सब का मकसद ये है कि एक ही प्रोसेसर है जिसके अंदर कई सारी कोर्स हैं और मल्टीपल कोर्स की जो कैपेसिटी है, उनका जो पोटेंशियल है, उनको आपका जो प्रोग्राम है वो यूज़ कर सके।
लेकिन फिर जब आप बात करते हैं मल्टीपल कोर्स की, पैरेलल प्रोसेसिंग की, तो सॉफ्टवेयर लिखने का तरीका जो है वो काफ़ी हद तक आपको चेंज करना पड़ता है। उसके अंदर हमने देखा है कि जी हमें मल्टी थ्रेडिंग की और हर थ्रेड जो है वो एक डिफरेंट कोर्स के साथ अगर एसोसिएटेड है तो बेहतर तरीके से आपका प्रोग्राम जो है वो फास्टर एग्जीक्यूट हो सकता है। तो अभी तक हमारे पास जो तरीका है मल्टीपल कोर्स को यूज़ करने का वो एक मल्टी थ्रेडिंग है, जिसके अंदर एक मोस्ट जो कॉमनली यूज्ड हमने मॉडल देखा था वो बॉस वर्कर मॉडल है, जिसके अंदर एक बॉस थ्रेड होती है और कई सारी वर्कर थ्रेड्स होती हैं। वर्कर थ्रेड्स जो हैं वो मल्टीपल कोर्स को यूज़ कर रही हैं और कंप्यूटेशन परफॉर्म कर रही हैं। लेकिन ये वाली भी स्कीम जब आप यूज़ करते हैं तो इसमें कई किस्म की लिमिटेशंस हैं, कई किस्म की परेशानी है। एक परेशानी तो ये है कि आपको सिंक्रोनाइजेशन इन्फोर्स करनी पड़ती है, कंकरेंसी कंट्रोल इन्फोर्स करना पड़ता है, म्यूचुअल एक्सक्लूजन इन्फोर्स करनी पड़ती है। तो उसके लिए हमने देखा है मुख्तलिफ़ किस्म के कंस्ट्रक्ट्स हैं। जब इन कंस्ट्रक्ट्स को हम बहुत ज़्यादा बहुत फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं तो उससे भी ऑफ कोर्स जो परफॉर्मेंस है वो डीग्रेड हो जाती है। और फिर ऑफ कोर्स अगर आप नंबर ऑफ़ कोर्स इंक्रीज़ करते जाएँ, इंक्रीज़ करते जाएँ, इंक्रीज़ करते जाएँ, तो ऐसा नहीं है कि कंप्यूटेशनल पावर भी इंक्रीज़ होती जाएगी। एक प्रोग्राम जो है वो फास्टर परफॉर्म करता रहेगा। हर जितनी भी आप अगर डबल कर देते हैं कोर्स तो उसकी जो उसकी जो रिक्वायरमेंट है, उसका जो टाइम सीपीयू टाइम रिक्वायर्ड है वो हाफ हो जाएगा। फिर डबल कर देते हैं तो वो क्वार्टर हो जाएगा, फिर डबल कर देते हैं तो और कम हो जाएगा। इस तरह का लीनियर रिलेशनशिप एग्जिस्ट नहीं करता। ये रिलेशनशिप बड़ा कम्प्लेक्स किस्म का है। इसके अंदर जो जो आप कोर इंक्रीज़ करते हैं तो एक सर्टन लेवल तक तो ऑप्टिमाइजेशन आती है, लेकिन उस सर्टन लेवल के बियॉन्ड जो है परफॉर्मेंस अगेन डीग्रेड होनी शुरू हो जाती है। तो ये इन चीज़ों का जब पैरेललिज्म को यूज़ करना है, आपने कोई सॉफ्टवेयर बनाना है जो पैरेललिज्म का इस्तेमाल करे, तो इन चीज़ों का आपको ख्याल रखना पड़ता है। एक ऑप्टिमाइज तरीके से प्रोग्राम लिखना पड़ता है ताकि जो ट्रू उसकी कंप्यूटेशनल पोटेंशियल है उसको सही तरीके से जो है हार्नेस किया जा सके। और ऐसा करने के लिए आपके पास कई किस्म के टूल्स अवेलेबल हैं, और ये टूल अब नहीं है, ये टूल बड़े अरसे से हैं और बड़े मेच्योर टूल्स हैं, और इसकी जो प्रोग्रामिंग टेक्निक्स हैं वो भी बड़ी मेच्योर हैं। अब से कई साल पहले से पैरेलल लैंग्वेजेस का कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता था। ऐसी आपके पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस थी जो पैरेलल प्रोग्रामिंग को सपोर्ट करती थी, उनके ऐसे कंस्ट्रक्ट्स उसके अंदर अवेलेबल थे जिसकी मदद से आप पैरेलल कंप्यूटेशंस कर सकते हैं। और कई किस्म की पैरेलल कंप्यूटेशंस हैं जो कि आपको परफॉर्म करने की ज़रूरत पड़ती है। आपकी कई मुख्तलिफ स्पेसिफिक एप्लीकेशन हैं जो कि पैरेलल एग्जीक्यूशन को यूज़ करके एक बेहतर तरीके से, एक फास्टर तरीके से ऑपरेशंस जो हैं वो उनको परफॉर्म कर सकती हैं।
अब पैरेललिज्म का आप कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं? एक तो बड़ा सिंपल सा इस्तेमाल है, जैसे कि कोई सॉर्टिंग एल्गोरिदम है, सॉर्ट करना और मर्ज करना, मुख्तलिफ आपके पास लिस्ट हैं उनको मर्ज करना, तो मर्ज करने के लिए आप पैरेललिज्म का बड़े अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, और जिससे कि of course in the end आपके पास जो टोटल कंप्यूटेशन टाइम है वो रिड्यूस होगा, यानी कि आपको स्पीड अप नज़र आएगा as compare to a serial computer. वही उसी तरह का सॉर्टिंग मर्जिंग एल्गोरिदम आप अगर सीरियल कंप्यूटर में यूज़ कर रहे हैं और उसका पैरेलल वर्जन एक पैरेलल कंप्यूटर में यूज़ कर रहे हैं, तो पैरेलल कंप्यूटर के अंदर सर्टनली आप फील करेंगे कि there is a speed up, speed up हो गया काम, सी, सीरियल से लॉट फास्टर है। फिर आ, कई ऐसी हम आप आ, ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं, आपने एल्गोरिदम एनालिसिस वगैरह के अंदर पढ़ी होंगी, जिसके अंदर डिवाइड एंड कॉन्कर प्रॉब्लम्स होती हैं कि एक ही प्रॉब्लम होती है उसको कई छोटी छोटी प्रॉब्लम्स के अंदर डिवाइड कर लिया जाता है। तो उस डिवाइड एंड कॉन्कर प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करने के लिए आप पैरेललिज्म पैरेललिज्म को इस्तेमाल कर सकते हैं। हर छोटी प्रॉब्लम को आप पैरेलली एग्जीक्यूट कर सकते हैं और फिर हर छोटी प्रॉब्लम्स का जो आपको रिज़ल्ट मिलता है उनको इन द एंड जो है आप मर्ज कर सकते हैं। फिर कई कॉम्प्यूटेशनल प्रॉब्लम्स हैं, साइंटिफिक प्रॉब्लम्स हैं जिसके अंदर बहुत कॉम्प्यूटेशनल इंटेंसिव होती हैं, कई सारी कॉम्प्यूटेशंस परफॉर्म करके आपको इन द एंड बहुत थोड़ा सा रिजल्ट मिलता है। जिस तरह से फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन है, फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो आ, बहुत सारा डेटा लेके और एक वैल्यू निकालता है। तो हर दफ़ा जब उसने एक वैल्यू कंप्यूट करनी है उसको एक पूरे की पूरी ग्रिड रिक्वायर्ड है, एक लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा, एक लार्ज मैट्रिक्स रिक्वायर्ड है जिसके ऊपर वो कॉम्प्यूटेशंस करेगा तो उसके पास एक एलिमेंट आएगा। तो इसके लिए भी पैरेलल एल्गोरिदम्स जो हैं वो इम्प्लीमेंटेड है। मैट्रिक्स ऑपरेशंस के लिए मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन फॉर एग्जांपल या मैट्रिक्स एडिशन, जो भी मैट्रिक्स के अरिथमेटिक ऑपरेशन हैं उनके लिए पैरेललिज्म का इस्तेमाल होता है। फिर ऑफ कोर्स गेम्स हैं या सिमुलेशन हैं, कई तरह की ऐसी सिमुलेशन हैं जो कि लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को प्रोसेस करती हैं और उन लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा की बेस के ऊपर वो फ्यूचर फोरकास्ट निकालती हैं। और गेम्स हैं जो कि बेसिकली क्या करते हैं कि आपकी जो स्क्रीन है या जो भी एक पिक्चर है उस पिक्चर जो है बेसिकली एक बिट मैप है, बिट मैप जो है that is just like a large matrix, तो उस मैट्रिसेस को की प्रोसेसिंग है, तो मैट्रिसेस की प्रोसेसिंग फास्टर कर सकते हैं आप यूजिंग पैरेललिज्म। तो इस तरह कई किस्म की एप्लीकेशन हैं और ऐसी एप्लीकेशन जो कि अब हमारे आम इस्तेमाल के अंदर भी हैं जिनको कि आप फास्टर कर सकते हैं यूजिंग पैरेललिज्म। तो जब भी उस तरह की एप्लीकेशन आप इम्प्लीमेंट करेंगे आपको पैरेललिज्म का इस्तेमाल करना पड़ेगा।
तो इस लिहाज से हम देख सकते हैं कि पैरेललिज्म की बड़ी इंपॉर्टेंस है, क्योंकि एक पॉइंट पे आके मज़ीद प्रोसेसर की स्पीड को इंक्रीज़ करना पॉसिबल नहीं है। अब इस पॉइंट से ऑनवर्ड्स आप किस तरह से जो थ्रोपुट है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं, परफॉर्मेंस को इंक्रीज़ कर सकते हैं, तो उसका आंसर है पैरेललिज्म। तो पैरेललिज्म आप जब प्रोग्रामिंग सीख रहे हैं तो पैरेललिज्म का कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंड करना और आपके लिए पैरेलल प्रोग्राम्स लिख पाना बड़ा ही एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि फ्यूचर के अंदर इसी का ही इस्तेमाल होगा। फिर हार्डवेयर को अंडरस्टैंड करना कि जी पैरेलल हार्डवेयर किस तरह से वर्क करता है, वो भी आपको हेल्प करेगा अंडरस्टैंड करने में कि आप किस तरह से पैरेललिज्म का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो कन्वेंशनल तरीका है प्रोग्राम्स लिखने का, जो प्रीवियस आप कई किस्म के सॉफ्टवेयर्स वगैरह उठाएंगे तो आपको बेशुमार ऐसे सॉफ्टवेयर्स मिलेंगे जो कि आपके जो आपके पीसीज़ हैं उनकी जो पैरेललिज्म का पोटेंशियल है उसको पूरी तरह से वो इस्तेमाल नहीं कर पा रहे। वो ऑल्दो कंप्यूटेशनल इंटेंसिव होंगे लेकिन वो पैरेललिज्म का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे, जिसकी वजह से उनकी थ्रोपुट जो है दैट इज़ स्लोअर। तो पूरा पोटेंशियल यूज़ करने का, हार्डवेयर का पूरा पोटेंशियल यूज़ करने के लिए ज़रूरी है कि आप पैरेललिज्म को अंडरस्टैंड करें और पैरेललिज्म के को यूज़ करने के लिए सही तरीके से आप प्रोग्राम कर सकें।